Throw. Throw का क्या हिंदी मतलब होता है, आइए हम इस छोटी सी वीडियो में समझ लेते हैं। तो दोस्तों Throw का हिंदी मतलब होता है फेंक, फेंकना, डालना, गिराना, पटकना, जोखिम, झोंकना, प्रक्षेपण या खतरा। तो दोस्तों फेंकना, फेंक, डालना, गिराना, पटकना, जोखिम, झोंकना, प्रक्षेपण या खतरा, इन हिंदी शब्दों के लिए इंग्लिश में Throw को यूज करते हैं। जैसे किसी भी चीज़ को फेंकना तो किसी भी चीज़ को Throw कर देना। चलिए हम थोड़े एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। People who live in glass house should not throw stone. तो इसके लिए कह सकते हो जो लोग शीशे के घरों में रहते हैं उन्हें पत्थर नहीं फेंकना चाहिए। तो दोस्तों इस सेंटेंस में Throw का मीनिंग हुआ फेंकना। दोस्तों उम्मीद है आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। इसी तरीके की Word Meaning की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। और हाँ, अब Vocabulary bank को इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। Thank you.